नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक पैन कार्ड होल्डर हैं और अभी तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं कराए हैं तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी होने वाली है। क्योंकि दोस्तों, अगर आप लोग 31 मार्च से पहले पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं कराते हैं तो आपका पैन कार्ड रद्द भी हो सकता है और आपको जेल भी हो सकती है और आपको जुर्माना भी लग सकती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला पैन कार्ड को आधार कार्ड से कैसे लिंक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। बट इससे पहले अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि इसी प्रकार का वीडियो आप लोग को हमेशा देखने को मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, किसी भी क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। देन क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद सिंपली सर्च बार में सर्च करना है income tax e filing dot com. ये लिख करके सिंपली आपको क्या करना है, सर्च कर देना है। सो दोस्तों, जैसे ही आप ये लिख करके सर्च करेंगे, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का ऑफिशियल पेज आपको फर्स्ट में ही देखने को मिल जाएगा। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो इनकम टैक्स विभाग का आपका ऑफिशियल पेज कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों, आपको लेफ्ट साइड में आपको एक लिंक देखने को मिलेगा, link Aadhaar status, and second link आपको देखने को मिलेगा लिंक आधार कार्ड। सो दोस्तों, आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक है या नहीं है, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टेटस चेक करना है। उसके लिए सिंपली आप क्या करेंगे, लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप लिंक आधार स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज आपको सामने ओपन होकर आ जाएगा। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, सिंपली आपको एक पैन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली आप क्या करेंगे, उसमें पैन नंबर डाल देंगे। देन उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आधार नंबर का। तो, तो इसमें आप क्या करेंगे, आधार नंबर डाल देंगे। आधार नंबर डालने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वैलिडेट का। तो सिंपली आप क्या करेंगे, वैलिडेट पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों, जैसे आप वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पॉपअप आपको सामने देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, your PAN number is already register with Aadhaar number, मतलब यह जो पैन कार्ड है वो आधार नंबर से रजिस्टर है। और दोस्तों, अगर आपको पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं रहेगा तो इस तरह का पॉपअप आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि अब अब आप लोग पैन कार्ड को आधार कार्ड से कैसे लिंक कर सकते हो। सो दोस्तों, इसके लिए फिर से आपको होम पेज पे आ जाना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लिंक आधार का, तो सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आधार लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ ही तरह का पेज आपको ओपन होकर आ जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग को पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक करने के लिए आपको तीन स्टेप से गुजरना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। सो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। सो दोस्तों, अगर आप लोगों का पैन कार्ड जुलाई 2017 से पहले का बना हुआ है और वह पैन कार्ड आप 30 मार्च 2022 तक अगर आप लोग अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करा लिए हैं तो आपको एक भी रुपया का चार्ज नहीं देना पड़ता था। फर्स्ट मार्च 2022 के बाद पैन कार्ड को लिंक कराने के लिए पाँच सौ रुपया का चालान देना पड़ता था। लेकिन दोस्तों, अगर आप वह मार्च तक भी पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं किए थे 30 जून 2022 से लेकर के आज तक भी अगर आप पैन कार्ड को लिंक कराना चाहते हैं तो अब दोस्तों आप लोग को हज़ार रुपये का चालान पे करना पड़ेगा जो अभी तक लागू है। तो दोस्तों कुछ यह था इन्फॉर्मेशन। उसके बाद दोस्तों कुछ नोट्स में भी लिखा हुआ है जो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप लोग इस कैटेगरी में आते हैं तो आपको पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो चलिए दोस्तों मैं आपको इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सो दोस्तों अगर आप नॉर्थ इंडिया से आते हैं तो आपको पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक कराने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा दोस्तों अगर आप एक इंडियन सिटीजन नहीं हैं तो भी आपको पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक कराने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा दोस्तों अगर आपका एज 80 प्लस हो चुका है तो भी आप पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक नहीं कराएंगे फिर भी चलेगा। उसके अलावा दोस्तों अगर आप इस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक कराने की ज़रूरत नहीं है, जैसे असम, मेघालय, जम्मू एंड कश्मीर। दोस्तों आपको ये चारों कैटेगरी में से अगर कोई भी कैटेगरी आपका सही है तो आपको पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक कराने की ज़रूरत नहीं है। सो चलिए दोस्तों मैं अब बात करता हूँ कि पैन कार्ड को आधार कार्ड से कैसे लिंक कराएंगे। सो दोस्तों पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कराने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, पैन नंबर वाला में आपको पैन नंबर डाल देना है। देन उसके बाद आपको आधार नंबर वाला में आपको आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वैलिडेट का, तो सिंपली आप वैलिडेट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो आपको नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें आपको वेरिफिकेशन के लिए पूछा जाएगा। तो वेरिफिकेशन में आपको क्या करना है, पैन नंबर को डाल देना है। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको एक मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, तो आप वहां से ओटीपी दे देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा पेमेंट का। तो पेमेंट के लिए आपको किसी भी भीम यूपीआई से आप पेमेंट कर सकते हैं। वो पेमेंट आपको 1000 का होगा। पेमेंट करने के बाद दोस्तों आप वापस आएंगे। सो दोस्तों पेमेंट करने के बाद आप यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। सो दोस्तों अगर आप पेमेंट कर देते हैं तो आपका 4 से 5 दिन के बाद आपका पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक हो जाएंगे। सो दोस्तों कुछ यह था पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करने का तरीका। सो दोस्तों I hope ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इसी प्रकार वीडियो आप लोग को हमेशा देखने को मिलता रहे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।